दोस्तों, हम हमेशा सोचते हैं बॉडी बनाने का एकाधिकार सिर्फ इंसानों को है, लेकिन मेरे दोस्तों सच मानिए ऐसा नहीं है। दोस्तों, ऐसे कुत्ते भी हैं जिनकी मसल्स बॉडी है। दोस्तों, आज हम आपको ऐसे कुत्तों से मिलवाएंगे जो बॉडी के मामले में इंसानों के भी बाप हैं। Number one, American pitbull terrier. दोस्तों, इनका अपना खुद का कोई स्वभाव नहीं होता है, इनका स्वभाव निर्भर करता है कुत्ते के मालिक के सिखाने पर। दोस्तों, ये कुत्ते यानी कि अमेरिकन पिटबुल टेरियर ना ज़्यादा बड़े होते हैं और ना ज़्यादा छोटे। दोस्तों, इनकी एवरेज लंबाई 19 इंच होती है और दोस्तों इनका वजन यानी कि वेट लगभग 45 किलोग्राम तक आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, अगर इनके बॉडी की बात की जाए तो दोस्तों ये बॉडी की मेहनत के लिए हर वक्त तैयार होते हैं और दोस्तों इसके दौड़ने के स्टेमिना भी काफ़ी अच्छा होता है। नंबर टू, प्रेसा केनारियो। दोस्तों, ये कुत्ते हमारे भारत में नहीं बल्कि स्पेन जैसे देश में पाए जाते हैं। दोस्तों, कसरत के जरिए ये कुत्ते अच्छी खासी बॉडी बना लेते हैं। घनी हड्डियां, मस्कुलर बॉडी इन कुत्तों को बढ़िया पर्सनालिटी अदा करती हैं। और दोस्तों, इन कुत्तों की ऊंचाई यानी कि प्रेसा केनारियो की ऊंचाई 25 इंच होती है और दोस्तों इनका वेट यानी कि वजन 55 किलोग्राम तक हो सकता है। नंबर थ्री, अमेरिकन बुली। दोस्तों, इन कुत्तों की प्रजाति खतरनाक मसल्स बॉडी बनाने के लिए जानी जाती है। बस दोस्तों, इन कुत्तों के मालिकों को शुरू से इन पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है। दोस्तों, अमेरिकन कुत्तों की साइज के अनुसार इन्हें चार साइज में डाला जाता है: पॉकेट, स्टैंडर्ड, क्लासिक, एक्सल। दोस्तों, इनका वजन 30 से 40 किलोग्राम और इनकी हाइट 13 से 20 इंच तक हो सकती है। और दोस्तों, ये कुत्ते ज़्यादा ज़्यादा 13 साल 13 ईयर तक ही जी पाते हैं। Number four, dog Argentina. दोस्तों, अगर इस कुत्ते को इस लिस्ट का सबसे ताकतवर, सबसे खतरनाक कुत्ता कहा जाए तो बिल्कुल सही होगा। दोस्तों, मस्कुलर बॉडी और इसकी आक्रामकता इस कुत्ते को खतरनाक बना देती है। दोस्तों, इसे कंट्रोल करने के लिए अगर इसके गले में चैन लगा दी जाए तो वो भी कम पड़ जाएगी। दोस्तों, इसके आगे के पैर पीछे के पैरों से छोटे जरूर होते हैं, लेकिन चारों पैरों की ताकत समान होती है। दोस्तों, इनके कंधे और गर्दन लंबे पाए जाते हैं और ये बॉडी के वही पार्ट्स हैं जहां ज्यादातर मसल्स पाए जाते हैं। दोस्तों, ये कुत्ते अक्सर सफेद रंग के ही होते हैं और दोस्तों इनकी लंबाई 25 इंच तक होती है और इनका वजन 45 किलोग्राम तक हो सकता है। Number five, रॉटवाइलर डॉग। दोस्तों, अगर कुत्तों की ताकत की बात आए और रॉटवाइलर डॉग की बात ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। दोस्तों, दो शतकों से रॉटवाइलर डॉग्स की प्रजातियां छोटी मोटी गाड़ियां खींच रही हैं, जिससे इन्होंने अपनी अच्छी खासी मसल्स बना ली है और इनका स्टेमिना भी बढ़ गया है। दोस्तों, अब इसी मसल्स के बदौलत रॉटवाइलर डॉग्स कार भी खींच सकता है। और दोस्तों, इतना ही नहीं, दोस्तों, इस कुत्ते ने कमाल ही कर दिया है। इस कुत्ते ने कुछ दूरी तक इस छोटे प्लेन को खींचकर चौंका दिया है। दोस्तों, इन कुत्तों की प्रजाति आपको जर्मनी में देखने को मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको फैक्ट अच्छा लगा हो तो आप हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.